ओम श्री परमात्मनी नमहा ओम श्री गुरुभ्यो नमहा ओम श्री रिशिभ्यो नमहा सर्वेव्यो नमो नमहो देवबानी संस्कृतम इगुरुकुलम में आप सभी महानभाबों का हार्दिक अभिनंदन हैं मेंगा सभी महानभाबों का इस छठी कक्षा में पुनह स्वागत है अभिनंदन हैं नए उत्साह के साथ में नए उल्लास के साथ में नई बुद्धी शक्ति के साथ में और नए ज्यान के साथ में फिर हम निरंतर चार दिन तक संस्कित गंगा में सनाम करके अपने आपको पवित्र करेंगे यह चार दिन निरंतर आपके हमने ले लिये हैं चलिएगा अब हम कक्षा का आरंभ करते हैं अभी तक आपको पांच कक्षाएं पढ़ा दी गई हैं उन पांच कक्षाओं में हमने आपकी सामान नियू बना दी निव बना दी है अब बस आपको खड़ा कर दिया है अब आपको दीवाल की इंटे चिन्नी है कि अब आपको घर बनाना चालू कर देना है उपर उपर निव पक्की हमने करा दी अब आपको घर बनाना है अच्छी अच्छी इंटे लगा करके जो जितनी अच्छी इटे लगाएगा उसका घर उतना ही अच्छा मजबूत बनेगा अच्छा वाला सीमेंट लगाना है आपको हम बताते जाएंगे ये वाला सीमेंट लगाना है और ये वाली इट लगानी है बस आपका बबन एकदम पक्का बन जाएगा जो जीवन परियंत हिलेगा नहीं तो मित्रों आपको हमने जो भी पांच कक्षाओं में पढ़ाया है और आप मैंसे अधिक तर पाठर गणों ने कारे को भेजा है ठीक है तो मैंने आज समूह में दो चीज भेजी थी एक राम शब्द के कुछ रूप थे वो मैंने भेजे थे आपको और एक कुछ पठती पठताप पठनती यह भेजा था और मैंने आपसे निवेदम किया था कि इसको आपको देखना है बस यह से देख लेना है कि यह चीज आपके पास में आ गई है तो उसका थोड़ा सा हम आपको यहां प्रियोग हमको दिखला ना है क्योंकि आगे वाक कि संरचना करनी है तो पहले बोची हमको बतानी पड़ेगी तभी आपको समझ में आएगे अब हम थोड़ा सा आपकी इंग्लिस की ग्रामर की तरफ चलते हैं इंग इसको भी समझ लीजेगा पास क्यों नहीं पढ़ाया जाता-प्यू्चर क्यों नहीं-पढ़ाया जाता इसको भी थोड़ा सा हमको विचारना चाहे ३ चलिए कर लाइक सभी लोग कर दीजेए तो विचारना चाहिए प्रज्जैंड ही क्यों पढ़ाया जाता हे अ हम हिंदी पड़ते हैं तो भी प्रजेंड पढ़ाया जाता हे बदुर्दू नहीं पढ़ाया जा는 क्योंकि हमने पढ़ा नहीं है इसलिए पढ़ाया जाता है क्योंकि हमारे सामने होता है वर्तमान हमारे सामने होता है पढ़ने और पढ़ाने वाले के सामने होता है और जो चीज़ सामने होती है वो चीज़ जल्दी से समझ में आ जाती है ठीक है जो चीज़ सामने होती है उसको जल्दी से समझाया जा सकता है और समझा जा सकता है इसलिए प्रजयंत अर्थक बर्तमान काल के वाक्यों की संरचना को सबसे पहले सिखाया जाता है यह कारण है इसका बिना कारण के नहीं पढ़ाते कारण के होने पर ही पढ़ाते हैं तो बेखिएगा वर्तमान काल होता है और वर्तमान काल को जब आप इंगलिस में पढ़ते हैं प्रजयंट टैंस क्या पढ़ते हैं प्रजयंट टैंस को भी क्या है चार भागों में बांट देते हैं कि चार भागों बाड़ देते हैं कि चार भागों में बाड़ देते हैं उसी प्रकार से संस्कृत में भी बाटा जाता है परंत अब अभी हम सबसे पहले आप को मात्र करिया का बोध कराता है उ सको पढ़ाएंगे थीक है ही कि वहां से चलेंगे दी दीरे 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 ऐसे पढ़ाएंगे गड़ कि तो जो आपका कि इंगलिस में प्रजेंट कि जो इंडेफिनिट टेंस होता है कि उसको संस्कृत में क्या बोलते हैं कि लट कि लट और पीछे जोड़ देते हैं लाकावान कि यह जोड़ देते हैं कि ठीक है लिखने के इंगलिस की जरूरी नहीं मैं बोल रहा हूं उसे सुन लिएगा कि इसको आप इंगलिस में कहेंगे तो यह क्या है प्रजेंट इंडेफिनिक टेंस अभी इसको पढ़ना है और मैंने इसके आपको आपको यह प्रयास करेंगे कि आपकी तैयारी कक्षा में ही होनी चाहिए थोड़ी कक्षा दीरे चलाएंगे कोई परेशानी नहीं हम आपका एक्ष्ट्रा समय ना लें इतना दीरे दीरे पढ़ाएंगे कि आपको यहीं सब कुछ समझ में आना चाहिए जिससे आपका दुबारा या तिवारा वीडियो देखने का क्या कारेव कम हो जाएंगे क्योंकि हमें चिंता है आपके समय की आपके स्पास में भी सीमित समय है उस सिमित समय में ही हमें आपको संस्कित सिखानी है ये हमारा पूरा फोकस से ध्यान है तो प्रजेंट INDEFishi ends को संस्किप में बोलते हैं लत लकार ये नाम संस्कित भाषा को सीखते हैं तब इसका प्रयोग किया जाता है और इसका अर्थ होता है सामान्य-वर्तमान काल ठीक है कि अब देखिएगा जब भी हम आपको धातु बोलेंगे क्या बोलेंगे धातू यह शब्द बोलेंगे तो आपको इसका अर्थ क्या समझना है आपको इसका अर्थ समझना है जो इंगलिस में आप जिसको बोलते हैं वर्ब क्या बोलते हैं वर्ब यह बोलते हैं आप बर्ब बोलते हैं तो जो आप बर्ब से मीनिंग समझते हैं वही संस्कृत में धातु शार्ब से बाजता है ठीक है जैसे आप इंगलिस में गो इट ड्रिंक स्लीप यह क्या है बर्ब्स है इनको रूट भी बोलते हैं उसी प्रकार से संस्कृत में भी लगभग 2000 धातु हैं 2000 वर्ब से कितनी है 2000 2000 हम आपको याद नहीं कराएंगे और याद करानी नहीं आपको याद हो जाएंगे तो आपको मैं यह बतलाना चाहरा हूं तो जब भी मैं धातु बोलूंगा तो आपको क्या समझना है वर्ब फिर दीर आपको अभ्यास में आ जाई तो धातु से आप धातु ही समझेंगे ठीक है तो इस प्रकार की बहुत सारी धातु है जैसे आप के लिए मैंने भेजाता पठ ये पठ ये क्या है ये पठ इस प्रकार की धातु है पठ एक वर्ब है पठ का अर्थ होता है पढ़ना इंग्लिस में कहेंगे तो टू इस्टडी एट टू रीद ऐसा कह सकते हैं तो अभी अब आपको यह समझा दिया यह पठ क्या है यह धातू है और ऐसी कि उसके फॉर्म होते हैं ठीक है अभी चलिए में बत्त लाता हूं आपको अब देखिए राएं यह हमने बताया था आपको कि संस्कृत में कितने पर्षन होते हैं कितने पर्षन होते हैं कि एक होता है प्रथम पुरुष आपको प्रथम पुरुष हो बोलेंगे इसको दूसरा है आपका मध्यम पुरुष शाह और तीसरा कौंचा है उत्तम किeme i 700 वाल और इसको अधिया तीकही यहां में अब अभी समझाना आइप होया इसलिए में बता रहुमstra अभाक कि नेंग्लिस थोड़ा कम है इंग्लिस में इसके लिए वैस के लिए में और और इसका singular छोड़ करके सभी के साथ में सभी के साथ में एक सी बर्द होती है इंगलिस में जो फॉर्म जैसे आप मानिएगा यू गो और आई गो वी गो यू और गो और दे गो सब के साथ में एक सी क्रिया लगा दी हमने और जो थर्ड पर्सन सिमुलर लाएंगे तो क्या ही गोज अत्वा सी गोज तो वहां थोड़ा से चैन्य होता है पर संस्कित में क्या होता है यह तीन पर्सन है तो सब पर्सन के लिए अलग अलग क्रिया का प्रियोग होता है आप क्रिया के द्वारा ही अनुमान लगा लेंगे कि इस वाक्य का करता यहां है यह थोड़ी सी सुविधा है यह सुविधा है तो यह क्या है प्रथम पुरुष मध्यनपुरुष उत्तम पुरुष इनके लिए अलग-अलग forms होते हैं धातूओं से बने हुए और देखिए का प्रथम पुरुष में क्या होता है बचन कितने होते है संस्क्रित में बता दिया था मैंने एक बच्अ दिवक्चन अधर्ब यह तो इसका मत्रब क्या हुआ तीन बच्टन इसके ओ गए इसके ओ गए तीन और तीन और तीन ठीक है एक बचन द्री बचन ब़वचन एक बचन ड्री बचन ब़वचन एक बचन नुग सिद्ट को टिक इसका मतलब क्या हुआ हमें प्रट्येक धात्व का जो रूप है जो जो रूप बोलते हैं फॉर्म बोलते हैं वो नौ प्रकार का बनाना पड़ेगा ठीक है अब यह मेने बात आपको समझा दी सरल धंग से इसको अभी और समझाना है मैं इसको अभी और समझाना है मिए धातू की परभाशा दो बताईए धातू की परभाशा 2000 धातुे थातु पातु मेंी दातु की यह परभासा अभी उसमें व्याकरन का पाथ नहीं है इंद्र नाराय intervals में अभी हमारे उन पाथ को पढ़ाया जा रहा है जो सनस्कित को बिलकुल नहीं जानते आप स приним को जानते हैं तो तो आपको थोड़ा आगे समझ में और अच्छा आएगा अभी आपके लिए सामन्ने परंतों दूसरे पाठकों का हमें ध्यान रखना हैं जिनको संस्क्रिप बिल्कुल भी नहीं आती हम उनको चड़ा रहे हैं अभी कि तो यह नों अब देखियागा मैंने आपको जो दिया था क्या दिया था उधिए इसलाटल और यहां लिखाता लट लट लकार है वर्तमाल का यह मैंने आपको दियागा तो आप देखेगी आप पठती पठताह पठंति यह आपने सब में पैसे चटमी और साथ में आठमी जरूर पड़ा होगा पर भूल जाते हैं लंबे समय से भूल जाते हैं प्रणाश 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 प्रणा सबता है अब आपको इसको सम्झा दिया कैसे आपको दीखेगा देखिए यह क्या है प्रथम पूरुष यह प्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्रप्र जब हम वाक्त बनाएंगी तो यह वाला प्रथम पुरुष्ट के लिए हमको प्रयोख करना है और यह मद्धन पुरुष्टी रोह है और यह उत्तम पुरुष्टी रोह है और इस रोकी क्या है एक बच्चन क्या है एक बच्चन और इस रोकी क्या यह दूई बच्चन को आप क्या सकते डूल और एक बच्चन को सिमुलर और यह क्या है बहुत बच्चन हम आप यह इसको उच्छाण भी कराना है आपको यहीं याद भी कराना है मेरे को ठीक है आप चुंताना कीजिएगा धीर दिये ठीक है ऐसे देखेंगे ऐसे देखेंगे ऐसे देखेंगे तो एक बच्चन के हैं और यह दिवच्चन के हैं और यह बहुच्चन के हैं सिंगुलर डिल और प्लूरल और ऐसे देखेंगे थर्ड पर्सन सेकिंड पर्सन और फर्ष्ट पर्सन ठीक है यह मैंने टेबल बना दिया अब टेबल को याद कराना है बोल बोल करके मेरे साथ बोलना है आपको अभी इसको कम से कम 10-15 बार बुलवाओंगा आपको अभी ठीक मैं आपके कमेंट की तरफ नहीं देख पाऊंगा क्यों कमेंट की तरफ देखता हूं तो यह कख्षा खराब हो जाती है उसका जो एक क्रम है तो टूट जाता है आपको कोई चीज समझ में नहीं आएगी आप वाटसप मैसिद पर भेजिएगा यह पहले एक व्यवस्था ब जो लिएगा मैं सुनूगा अंतरात्मा से आपके पास में आकर के सुनूगा कि आप बोल रहे हैं अत्वा नहीं बोल रहे हैं ठीके चलिए पठति पठताह पठंति पठसी पठताह पठता पठामी पठावह पठामाह पठति पठताह पठंति पठसी पठताह पठाथा पठामी पठावह पठामाह और बोलिएगा अभी अभी धीरे धीर पुलबा रहा हूं फिर स्पीड से पुलबा हुआ अभी पहले उच्चाण करना सीखिएगा ठीके थोड़ा आरम में उच्चाण करने में कठिंता होती है हर भाशा के उच्चारण में ठीके पठती पठतह पठंती पठसी पठतह पठतः पठामी पठावह पठामाह माहा अभी याद करना है आपको ध्यांते के ध्यांते को चाण करना याद हो जाए आपको पठती पठताह पठंती पठसी पठताह पठाथा पठामी पठावह पठामाह अब थोड़ा सा स्पीड से बोलते हैं हलका स्पीड से पठती पठताह पठंती पठसी पठताह पठाथा पठामी पठावह पठामाह ठीक है चलिए फिर दुबार बोलीएगा आपका समय बचा रहा हूं आपको अलब से नहीं देखना इसी में अभी याद होगा यह वाक्यों को बनाने से पहले इतना हमको बताना पड़ेगा एक का ठीक है फिर हम आपको एक ट्रिक बता देंगे एक जुगाड बता देंगे यह आपको रटना नहीं फिर इसी का रटन का पर आप नहीं आवश्चकता नहीं बस इसी को रटना शीये डा कि इस चलिए पांथाती इसी पांथाफ़ नहीं हो इसी पांथाफ़ हम दो ही के बर्थाती पांथाब नहीं दोह है को कि ठीक है देखते रहेगा हमको आपसे अतिक आनंद हमको आ रहा है पड़ाने में आपको कितने लोग एक साथ में संस्कित माता को सीख रहे हैं पठती पठताह पठंती पठसी पठताह पठता पठामी पठाबह पठामह चलिए पांच बार और बोलेंगे बस पांच बार पूरह याद करा देंगे आपको अब खटती पठताह पठंती पठसी पठताह पठाथा फढँभा अपको बचपन के दिन याद आ रहे हूँ tenants को इस्कूल वाले पाठाती पाठाताह पाठंती पाठासी पाठाथाह पाठाथा पाठामी पाठाबह पाठामाह चलिए रदो बार होगे पाठाती पाठाताह पाठंती पाठासी पाठाथा पाठाथा पाठामी पाठाबह पाठामाह तीन बार होगे दो बार होगे पठती पठताह पठंती पठसी पठताह पठाथा पठामी पठाबह पठामह ये बारोर है पठती पठताह पठंती पठसी पठताह पठाथा पठामी पठाबह पठामह चलिएगा याद हो गया आप अपने आपको पूछिएगा याद हो गया इतनी बाहर में तो सब को याद हो जाएगा सब को याद हो जाएगा बच्चियों को भी याद हो जाएगा तो आपको तो पर में अधिक बार बुलवा दिया ठीक है अब फिर दुबारा में बतला देता हूं यह एक बचन की रो है और यह दुबचन की रो है और यह बवचन की एक बचन का अर्थ होता है एक किसको कहना एक को कहना और दुबचन का अर्थ होता है जब दो को कहते हैं और बहुबचन का अर्थ होता है दो से अधिक को जब कहते हैं तो बहुबचन आता है प्लूरल आता है यह आप जानते हैं जैसे वह जाता है और वे जाते हैं ठीक है हिं यह मैने आपको table समझा दिया यह table आपको आगे साहता करेगा एक table यह तो मैंने धातू का table समझाया है हर धातू के ऐसे ही रूप बनाने पड़ते हैं ठीक है यह मैंने याद करा दिया आगे जब अभ्यास पड़ेंगे तब हम आपको एक जुगाड बता देंगे हुआ के भारत वाले लोग हैं जुवारत से कुछ भी बना सकते हैं घिप Katyay carn मनtaking ईएरोप्लां बना सकते हैं जुँँचाय है जुगार से वह हम सकते हैं घुआ जुगार से आपको ये भी बनाना सिखा देंगे आपको रथने की आऊश्यकता नहीं पड़ेगी धर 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 लिखते जाएंगी ठीक है चलिएगा अब इसको मैं हटा देता हूँ अब मैंने आपको दूसरा टेबल दिया था एक अब देखिए का दूसरा टेबल था आपका वह मैंने दिया था आपको राम शब्द का दिया था ठीक है संस्कित में जो जैसे part of speech इंगलिस में बोलते हैं उसमें noun हो गया आपका pronoun हो गया आपका और adjective हो गया आपका और एडबर्ब बाले जो शब्द होते हैं वो शब्द हो गए ठीक है तो इस प्रकार के सभी शब्दों को जो शब्द होते हैं जो किसी वस्तू या किसी द्रब्य या किसी व्यक्ति विसेश का नाम रखे जाते हैं इस प्रकार के जितने भी शब्द हैं जितने भी शब्द हैं उ पॉर्म बनते हैं यह बठ नहीं होता है पठ होता है तो बठ किसने बोला है अच्छा अब नहीं है पठ धातू है पठ वो हो सकता है यहां लिखने में थोड़ा सा उनको गलत पठ धातू है यह रूट है ड्यक को आब हम में बताया हमें जो बाक्त कि बनाएं यह संस्कृत का उसमें प्रकार के शब्द प्रयोग करने पड़ते हैं यह तो मैंने ऐसे जो डुह वाले शब्द सके अलाबा यहां मैंने टेवल आपको दिया सब्सक्राइज उसको यहां लिखूंगा और फिर समझाऊंगा ठीक है फिर वाक्यों को बनाना आरंब करेंगे यह दो चीज पस कम्प्लीट हो जाएं आपकी फिर सीधा आपका वाक्य निर्मान क्योंकि अभी कई प्रश्व चीजे समझ में नहीं आत यदि मैं ये टेवल आपको नहीं सिखाता तो मैं ठीक है अब आज आईएगा अब में टेवल बनाता हूं रांगा यह राम हम शब्ध है और यह रस्व अपारांत है और संस्कृत में टी लिंग ओते सब भाशाओं में उन कि यह इसकल्रिंग और फॉस्टी नहीं सिंपना लिंग तो यह पुलिंग शब्द मिस देख अट्रस्व अकारांत थिक है आप इसका में जितने भी फॉर्म स्पंटेबू लिखता हूं ठीक है करें लिखेंगे करेंगे लिए अधी आप श्राइए जिस अधीक है तो फिर उसले बाद में आपको एक्स प्लैन करूंगा कि अपना जो हमने वेजा था आपको पोश्ट उसमें भी देखिएगा कि कहीं गलत मेरे से लिखा जाए तो मेरे को टोकिएगा ठीक है कि लिखते समय गल्ती हो जाती है कभी कभी प्रवा हमने बाद में जो कि लाए जब एक्सा ही जाती है झाल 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 आप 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 मैं बोल ले रहा हूं जो इसको अब आप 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 ठीक है अब मुझे बताईएगा ये टेवल आपको पूरत दीख रहा है इस पश्ट अत्वा नहीं दीख रहा है एक ब्यक्ति कोई कमेंट कीजेगा ये टेवल पूरत दीखना चाहिए कमेंट कीजेगा दीख रहा है अत्वा नहीं दीख रहा है जल्दी से कुरू जल्दीर नहीं ठीक है ठीक है ठीक है बडडड़़़़़़़़़वश झाल झाल ठीक है यह पूरा टेवल मैंने बना दिया अब टेवल को समझाना है आपको आप भी अपना जो मैंने ब्रोज भेजा था उसको खोड़ लीजिएगा नखिएगा मैंने बताया जितने भी संस्कित में शब्द हैं जितने भी परत्ती परकता इतलों को छोड़ करके जितने भी शब्द हैं उनके प्रत्यक शब्द के इतने फॉर्म्स बनते इतने रूप बनते हैं जैसे यह एक राम शब्द है राम एक शब्द है अब इसके कितने रूप बना दिये कुछ लोगों को हिंदी की गिंती नहीं आती है तो इंगलिस में भी बोलते हैं वन वन टू ट्री ओर 556 789 1011 1213 14 15 16 17 18 और नाइन टीविक्षाट यह टेज्टी में ट्रफॉर्टिटी ट्वंटी ट्रीटी ट्रीटी ट्वंटी ट्री पॉर किटिवन पून्टी फॉर्याइट है थे वंटी दी फोर आप उट्टेबल दीख रहा है पूरा यह वेरीगोड है इस प्रत्य शब्द के इस प्रकार्स के फोर्म बन्ते हैं आप इसको हमें समझना हहना है क्योंकि दो इक चपन या वह कहते हैं आपको एक वचन की रोह यह यह एक लिखाएं एक बचन सिंगुलर शिवक्तीौ है ये गीफचन विल घंकी रो है अब्था इस ाल में बोगेरी इस अब अबकमें सबस्क्राइब ह सब्सक्राइब वह माने बहुंत इस में होगा तो इसमें से किसी शब्द का प्रयोग करेंगे ठीक है सरल है पिल्कूल सरल है बहुत धीरे धीरे अच्छा जी जैसे हमने उसकी भी ऐसी ऐसी की थी तो इस टेबल को आपको ऐसा भी समझना है ऐसा ऐसे ऐसे कितनी पंतिया है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 है ठीक है इसको संस्कृत में यह फश्ट रो है इसको क्या पोलते हैं ऐसे बोलते हैं प्रथमा विवक्ति नाम रख दिया उसका हम आगे आपको बोलेंगे प्रथमा विवक्ति तो आपको यह समझ लेगा अच्छा प्रथमा विवक्ति का मतल़ है पहली वाली रो के ये तीनों शब्द, ठीक है ये समझना है, नहीं तो हम बोलेंगे प्रतमा विवक्ति, आप कहेंगे, ये क्या बोले जा रहे हैं, हमारी समझ में नहीं आ रहा, प्रतमा विवक्ति क्या होती है, तो प्रतमा विवक्ति का आर्थ है, इस वाली रो को बोलते है प्रतमा दर्धक्ति यह पहली लाइन को और यह को सल जो बोलते सनस्कृत में डवितिया विभक्ति जो अ बोलते हैं विवक्ति में और जुड़ मैं जुड़ में और इसको बोलते हैं फूर्थ को चतूर्थी विभक्ती और फिप्त को बोलते हैं पंचमी विभक्ती और सिक्स्त को बोलते हैं शष्ठी विभक्ती और साविंद को बोलते हैं सब्तमी विभक्ती अच्छा जी यह आठनी रो है इसको क्या बोलेगे अश्टमी नहीं बोलते हैं कि बोलते इसको संभोधन संभोधन कार्थ होता है जब दूर से बुलाते हैं तो क्या बोलते हैं संभोधन अब यह बात मैंने टेबल में समझा दिया आपको फिर मैं एक बार और जल्दी से समझा देता हूं यह रो एक्वचन की है ? ये वाली रूद्वचन की है, ये वाली रूद्वचन की है और ये परदमा बिज़तीわ ब्धक्ति द्रूत पृतिया ब्रक्ति चतुर्थी ब्धक्ति पंचमी ब्धक्ति शश्ठी ब्भक्ति सब्तमी ब्लत्य को तीद है Scottish टेबल को मेरे साथ में आपको उच्चान करना है उच्चान भी आना चाहिए फिर हम इसकी भी एक आपको जुगाड़ बता देंगे आपको सभी शब्दों के रूप याद नहीं करने हैं जुगाड़ बताएंगे आपको कि आप राम श्याम के भी बना लेंगे आप श्रबण के भी बना लेंगे आप मनीश के भी बना लेंगे आप मोहन के भी बना लेंगे इस प्रकार से हजारों शब्दों के रूपों को आप जट जट बना लेंगे बिना रटे हुए करना है अब कि अब मेरे साथ उच्चा की इंगा सबी लोग उत्सा के साथ में जोर से 2016 इसको रामेन नहीं बोला है यह आप किसी भी प्रांत के नहीं बोला है इसको रामाया रामाब्याम रामेध्याह यह इसका एस जंडा है निदा अब बलंच समझे रहें रामस्य रामयोह रामाराम रामे रामयोह रामेशु ए रामा ए रामवू ए रामाह ठीक है अब आईए रफिर बोलिएगा इसको भी कम से कम दस बारत बार पुलबाऊंगा आपसे जी रामाह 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 रामवू रामान रामेना रामप्यां रामयी रामाया रामप्यां रामेश्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट यौह दूनक नदूद रव म्हंद स्या रामाइवा राम दूनक अ कि यह रआमग भूब है राम हुब है रामा है इसको पूरा बोलना है आपको यह रामा ऐसे तैसकं भी तूम भूल को यह संस्किप में जो है उसको हिंदी में बोलेते हैं रूब को खतं कर देते हैं खतम नहीं करना थीक OUT और उब बोल एगा उब्राह माया रामप्रामन क्नेर कंवार में रामाव्भ्यां , रामाये Рआमाग। रामप्यान रामत्य ग्यान हुआ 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 आया यह एदा इस पीड से मैं पोल सकता हूँ जोर से तो आप भी बोल सकते हैं है रामाहां रामव। रामाह, रामम, रामव, रामाम, रमेन, रामाभ्यां, रामाईह, रामाय, रामाभ्यां, रामेभ्याह, रामाथ, रामाभ्यां, रामेभ्याह, रामस्य, रामयोह, रामाणाम, रामे रामयोह रामेशु ए राम ए रामवू ए रामाह चलीगा जागते रहेंगा जाएंसे ये एक गंड़ा आपने हमारे लिए दे दिया है हमारे लिए दिया है इस गंड़े में तो हम आपसे जो करवाएंगे बो करना पड़ेगा जी संस्कित का रामाह रामवू रामाह रामन रामवू रामान रामेड़ा रामाद्भ्यां रामई ही रामाया, रामाभ्याम, रामेभ्याह, रामाभ्याम, रामेभ्याह, रामस्या, रामयोह, रामाराम, रामे, रामयोह, रामेशु, ये रामा, ये रामाउ, ये रामाह, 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 ये राम रामाह रामम। राम। रामान। System visits analysis at patient care for test information. रामाव्व्याम। रामयिहे। रामाया रामाव्व्याम w käyt dz cupcakes today दित के लेधाम रामाव्व q Wochen1 रigon ऐख के लेधाई। रामेशू हे रामा हे रामाऊ हे रामाँ चलिए मेरे को याद हो गया है अब आपको देखे बोलना है अब मैं आपकी तरफ देख रहा हूँ दर नहीं देख रहा है ठीक है अब आपको भी बोलना है टेबल को बंद करती जिएगा कितना याद है देखते हैं अब आपको रामाह रामाउ रामाह रामम रामाउ रामान रामेण रामाभ्याम रामाई ही रामाया, रामाभ्याम, रामेभ्याह, रामात, रामाभ्याम, रामेभ्याह, रामस्य, रामयोह, रामाणाम, रामे, रामयोह, रामेशु, हे रामा, हे रामाउ, हे रामाह, देखिए रब मैंने सुना दिया है, अब आपको भी याद होना चाहिए अब आपको बिश्वास नहीं होगा जब मैं 20 वर्ष का गुरकुल में आया तब मैंने यह राम का रूप पहली बार याद किया इसकूल कॉलेज में कुछ भी याद नी किया संस्कृत का, ठीक है, बीस बर्ष की आयू में मैंने राम के रूप पहली बार याद किये, तो आप क्यों नहीं कर सकते हैं? बीज बरस की आयूं में पढ़कर के हम वढद्वान बन गए तो आप क्यों नहीं बन सकते हैं और हमारे पास तो पैसे भी नहीं 487 अधर उदर से आस जैसे महान भाव से कुछ कुछ साहता लेकर के विद्या का अध्यनम ने किया आप आपके पास तो कोई दिक्कत नहीं है देवानी गुरुजी भी पहुंच गए तो घर पे और पैसे भी कम ले रहे हैं और आप बैसे भी परमात्मा की दया से सुखी है संपन है अच्छी बात है होना चाहिए सबको हम सब के सुखी और संपनता की प्रार्थना करते हैं तो मित्रों मेरा कहना यह है कि आपको यह मैंने जो आज का कार दिया है यह वाक्त के बनाने के लिए इसको समझना परम आवश्यक था यदि मैं आपको सीधा बाक्त बनाने ले चलता तो आपको मैं बोलता जी परतमा ङीव्वक्थि लगा ओ आप कहते दिस्थ differences, मैं बहुत चिंतन करके दिन करता हूं कि आपको कैसे पढ़ाना है कैसे ठीक है विभक्ति ठीप लिखाया आपने तो क्योंकि हमको मालूम है कि आप दूसरी भाषाओं को जानते हैं दूसरी चीज़ों को जानते हैं अच्छी प्रकार से संस्क्रिप नहीं जानते हैं तो उसको हमको धीरे-धीरे सीड़ी चड़ाना है बास धीरे-धीरे थोड़े द तो सब लोग गाड़ी से उतर के भाग जाएंगे केवल गाड़ी अकेली खाली रह जाएगी फिर गाड़ी को वहीं खड़ा करना पड़ेगा हम खड़ा नहीं करेंगे हम गाड़ी में आपको बैठाल के रखेंगे बैठाल के रखेंगे छोड़ने वाले नहींगी टिकट आपकी देदिये दो साल की दो साल के रखना है आप छोड़ के नहीं जा सकते तो आपको क्या करना है यह पूरे मैंने याद कराई दिए विशेश कोई तयारी नहीं करनी यह क्यावल एक पारभाशिक शब्द होते हैं उनको आपको ध्यार रखना है ठीक है तो समय पर आप उपस्थित रहिएगा हम समय पर उपस्थित रहते हैं कोई कि प्रोब्लम आ जाए वो अलग बात हैं नेट आदी की उसको भी समाधान करने का प्रयास करते हैं आज कक्षा होई अच्छी प्रकार से एक गंटे की कक्षा होती है आपकी होई है ठीक है और हमने अपना भी लेना चाहां हम आपको पड़ा रहे हैं हम अपसे हमने अपनी परीक्षा लेनी चाहिए अपना नहीं समझा पा रहे हैं तो हम पर तरीका बदलेंगे यसा तो कोई संपन है यहां संपन नहीं है हम आपको आपको समय में अना चाहिये मुझ्ष कंमारा अदेश आपको समझाना आपको संस्कृत सिखाना दीरे-दीरे शिखाना जल्दी सिखाना जल्दी सिखाएंगे और मेरा उन पाठकों से निवेतन है जो थोड़ी संस्कित जामते हैं तेजी से न भागें हम आपको बहुत तेजी से भगाएंगे पर अभी हमको जो अधिक संख्या में हमारे पाठकगण संस्कृत नहीं जानने वाले हैं इसक्षा में इसलिए हमको उनका ये पक्का करना है आरंभिक जो सिक्षन है तो इतना ही कहते हुए अब मैं आपसे विदाई लेता हूं और कल पुनाशी ग्रेशी उत्साह और उमंग के साथ में फिर आपके साथ में मिलते हैं हमें निराशा नहीं लानी है नहीं लानी है नहीं लानी है करना है करना है करना है करना है कुछ भी वह कोई परेशानी नहीं है संसार में जो करने से डर गया वो समझो जीते जी मर गया हम करने से नहीं डरेंगे हम पढ़ने से नहीं डरेंगे थोड़ी समस्या आएगी में और संस्कित भाषा को दो वर्ष के अंदर अच्छी प्रकार से लिखना बोलना और पड़ करके समझना सीखेंगे यह हमारा संकल्प है चलिएगा आप सभी को प्रणाम करता हुआ विदाई लेता हूं सारवेध्यो नमो नमा